Hello students, myself Maushmi Bhattacharya from Sheth Vidya Mandir English High School CBSE Vasai.
आज मैं आपको कक्षा सात हिंदी व्याकरण का पाठ बारह Shabda Rachana समझाने जा रही हूँ। प्रस्तुत है पाठ का तृतीय खंड। प्रथम खंड में आपने शब्द के प्रकार, उपसर्ग के बारे में समझा। अब हम प्रत्यय के बारे में समझेंगे, जिसे इंग्लिश में सफिक्स कहते हैं। जिस तरह से उपसर्ग यानी प्रीफिक्स शब्द के पहले लगकर नवीन शब्द का निर्माण करता है, उसी प्रकार से प्रत्यय यानी सफिक्स शब्द के बाद लगकर नवीन शब्द का निर्माण करता है। श्रीमती दिव्या साहनी ने जैसे ही शिवम की कक्षा को पढ़ाना आरंभ किया, शिवम की कक्षा के छात्र उत्साहित हो हर कार्य में रुचि लेने लगे। उत्साह युक्त कार्य में लीन छात्रों को देख विद्यालय की प्रधानाचार्य प्रसन्न होती। कुछ संयोग ऐसा बना कि श्रीमती दिव्या साहनी को दो वर्ष का अवकाश लेना पड़ा। इसका प्रभाव उत्साही छात्रों के व्यवहार पर स्पष्ट दिखने लगा। नए अध्यापक उन्हें समझा न पाते। कक्षा के छात्र उत्साहहीन हो गए। ऊपर लिखे गद्यांश में लाल छपे शब्दों पर ध्यान दें। ये शब्द उत्साह शब्द से निर्मित हैं। इन शब्दों के अंत में इत, ई शब्दांश जोड़ने से नवीन शब्दों का निर्माण हुआ है। ये ऐसे शब्दांश हैं जो शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन या विशेषता ला देते हैं। इन्हें प्रत्यय कहते हैं। उत्साह प्लस इत उत्साहित, उत्साह प्लस ई उत्साही। इस प्रकार से हम प्रत्यय की परिभाषा दे सकते हैं कि वे शब्दांश जो शब्द के अंत में जुड़कर नवीन शब्दों का निर्माण करते हैं तथा शब्द के अर्थ में परिवर्तन करते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं।
उपसर्ग की भांति प्रत्यय भी शब्दांश होते हैं। अर्थात जिस तरह से उपसर्ग में मैंने आपसे कहा था कि यह शब्दांश होते हैं, इनका स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता है और इनका स्वतंत्र अर्थ भी नहीं होता है। जब हम इनको शब्द के पहले लगाते हैं तो ही उस शब्दांश का अर्थ निकलता है। इसी प्रकार से प्रत्यय भी शब्दांश ही होते हैं। अंतर केवल इतना है कि उपसर्ग शब्द के प्रारंभ में लगाए जाते हैं और प्रत्यय शब्द के अंत में। ऊपर लिखे गद्यांश में नीले लिखे शब्दों पर ध्यान दें। यहाँ उत्साह के पश्चात युक्त तथा हीन शब्दों का प्रयोग हुआ है। यह शब्द है उत्साह युक्त तथा उत्साहहीन। ये दोनों शब्दांश नहीं है, अतः इन्हें प्रत्यय नहीं कह सकते। उपसर्ग की ही भांति प्रत्यय भी शब्द के अर्थ को प्रभावित करते हैं। प्रत्यय का अपना कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है, किंतु जिस शब्द के अंत में इनका प्रयोग होता है उन शब्दों के अर्थ निश्चित रूप से प्रभावित होते हैं। जिस तरह से उपसर्ग लगने से शब्द का अर्थ परिवर्तन होता है एवं नवीन शब्द की रचना होती है, उसी तरह से प्रत्यय लगने से भी नवीन शब्द की रचना होती है एवं शब्द के अर्थ में परिवर्तन होता है। अब हम प्रत्यय के प्रकार पर दृष्टि डालेंगे। प्रत्यय के दो प्रकार होते हैं, कृत प्रत्यय और तदधित प्रत्यय। पहले हम कृत प्रत्यय को समझते हैं। क्रिया के मूल रूप के साथ लगकर संज्ञा और विशेषण शब्दों का निर्माण करने वाले प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। क्रिया का मूल रूप हमने क्रिया पाठ के अंतर्गत पढ़ा था कि क्रिया का मूल रूप तू के साथ ही प्रयोग किया जाता है। उस मूल रूप के साथ लगकर जब प्रत्यय के द्वारा नवीन संज्ञा या विशेषण शब्द का निर्माण होता है तो वह कृत प्रत्यय कहलाता है। नवीन संज्ञा शब्द अर्थात जातिवाचक संज्ञा का निर्माण होता है। इसके उदाहरण देखिए, संज्ञा बनाने वाले कृत प्रत्यय। प्रत्यय है अक और क्रिया का मूल रूप है, यानी धातु रूप, लिख, पठ, धाव। इससे नवीन शब्द की रचना हो रही है, लेखक, पाठक, धावक। प्रत्यय है अन, क्रिया का धातु रूप है दा, गम, सह, वच। इससे नवीन शब्द का निर्माण हो रहा है दान, गमन, सहन, वचन। प्रत्यय है अना, धातु है रच, सूच। शब्द का निर्माण हो रहा है, नवीन शब्द बन रहा है रचना, सूचना, सहना, कहना। प्रत्यय है अंत, धातु रूप है भीड़, गढ़। नवीन शब्द का निर्माण हो रहा है भिड़ंत, गढ़ंत। प्रत्यय है आ, धातु रूप है पूज, चिंत। नवीन शब्द का निर्माण हो रहा है पूजा, चिंता। प्रत्यय है आई, धातु रूप है लिख, पढ़, चढ़। नवीन शब्द है लिखाई, पढ़ाई, चढ़ाई। प्रत्यय है आक, धातु रूप है तैर, चाल। नवीन शब्द है तैराक, चालाक। प्रत्यय है आन, धातु रूप है उड़, लग। नवीन शब्द है उड़ान, लगान। प्रत्यय है आव, धातु रूप है बह, कट। नवीन शब्द है बहाव, कटाव। प्रत्यय है आवट, धातु रूप है लिख, बन, थक, मिल। नवीन शब्द है लिखावट, लिख प्लस आवट लिखावट, बनावट, थकावट, मिलावट। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर संधि हो रही है, संधि होकर नवीन शब्द का निर्माण हो रहा है। प्रत्यय है आहट, धातु है घबरा, चिल्लाना। नवीन शब्द है घबराहट, चिल्लाहट। ये थे क्रिया के धातु रूप से संज्ञा बनाने वाले कृत प्रत्यय एवं उनसे बनने वाले संज्ञा शब्द। पाठ को पुनः ध्यानपूर्वक पढ़े। पाठ का तृतीय खंड यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।